हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूँ किसा बढ़िया होगा दोस्तों हमेशा सिक्के के दो पहलो होते हैं एक तरफ अच्छाई है तो दूसरी तरफ बुराई यही हल भारत के पडोसी मुलकों कभी है एक तरफ जहां पाकिस्तान जैसा खौंखार परडोसी भारत के बगल में है तो वहीं दूसरी तरफ भोटान जैसा देश जो की बहुत खुबसूरत और शांति प्रिय देश है वो भी भारत के बगल में है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्यों एक बार आपको भोटान जरूर जाना चाहिए आखिर क्या बज़ा है कि जो भी एक बार भोटान गोम के आता है वो हर छुट्टी में वहीं जाना चाहता है कई लोगों ने तो यहां तक कह दिया कि भुटान उनका दूसरा गर है भुटान की खुबसूरती कैसे सबसे अलग है यहां का खाना सभी को क्यों इतना पसंद आता है और सबसे बड़ी बात यहां के लोग इतने दिलदार कैसे हैं आज हम आपको इस वीडियो में यह सारी जान खाती देंगे लेकिन उससे पहले एक बात रोजमर्रा की तुफान में एक बार तो आईए भुटान में लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को जरूर दबाएं दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको यह बताता हूँ कि भुटान यकीनन बहुत छोटा देश है यहां की पॉपुलेशन लगबग 9 लाख ही है लेकिन यह देश कभी किसी का गुलाम नहीं बना भुटान के एक तरफ चीन है तो दूसरी तरफ हिंदोस्तान और साथ में तिबत हमाले की गोद में बसे हुए भुटान की राजधानी थिमफू है जिबकि इसका फेनांशिल कापिटल है फुन्थ शोलंग यहां के कुलाबादी में 76 प्रतिशत बुद्धिस्ट हैं तो बाकी 24 प्रतिशत हिंदो दूस्तों भुटान के किसी निवासी के साथ अगर आपके मुलाकात हुई है और उनकी कोई बात अगर आपको समझ नहीं आ रही तो चौंकिएगा मत क्योंकि यहां के निवासी यूंखा भाशा में बात करते हैं भुटान दुनिया भर में कदभुत देश के तौर पर प्रसेद है पर क्यूं इसका रहसी बहुत ही आश्चरे जानक है क्या कभी आपने किसी ट्राफिक पोलिस को अपने पारं पर एक निरत्तिक के द्वारा च पहाड़ीयां ही पहाड़ीयां है लेकिन जब आप भुटान जाओगे तो आपको पता चलेगा कि यहां के लोग कितने क्रियेटिव हैं यहां का आर्किटेक्शिर कितना दमदार है पहाड़ीयों के बीच में आपको देखने के लिए एक से बढ़कर एक किले नजर आएंग लोग बेहत शांत सुवभाब के होते हैं लड़ाई जगड़ा यहां का कल्चर नहीं है साथी आपको बता दू कि भुटान के लोग डान्स के बहुत शौकीन होते हैं यहां हर किस्म के फंक्शन को नाच गाने के साथ सेलिबरेट किया जाता है जब यहां के लोकल लोग डा कोहार में डान्स परफॉर्मेंस देते हैं बलकि टूरिस्टों के लिए भी यह मनोरंजन का साधन बनते हैं यही लोग तो टूरिजम को बढ़ावा देते हैं भुटान में भुटान के बारे में कजीब बात यह है कि यहां लड़कों के बदले लड़कियों को संपत्ती दी यह है कि भुटान जाने के लिए आपको पासपोर्ट की जरत नहीं पड़ते हैं पर्मिट लेना जरूर पड़ता है इसकी एक वज़ा यह है कि भुटान के अपनी कोई अलग सेना नहीं है इस देश की सुरक्षा के जिमेदारी भारत की है दोस्तों चलिए अब आपको गएगा कि आप किसी और दुनिया में ही आ गए हैं शांदार नजारों के साथ ये बहुत खूबसूरत नजर आता है बर्फ से धकी चोटियां असपास छोटे चोटे घर हरी भरी वादियां सेलानियों को इससे ज्यादा और क्या चाहिए होता है जब भी कोई भुटान जात भी बहुत ही अच्छा नजर आता है तो दोस्तों आप जब भी भुटान जाएं यहां तो जरूर ही एक बार विजट कर लें नमबर टू टाइगरनेस मोनस्ट्री भुटान के प्रमुक परेटन स्थलों में से एक है कई सो साल पुरानी इस मोनस्ट्री का निर्मान 1692 में हुआ था कहते हैं गुरुपद्म संभवा यहां 3 साल 3 महीने 3 हफते 3 दिन और 3 घंटों तक ध्यान में लिन थे जब आप यहां के बीच से निकल कर यहां तक पहुँचना आसान नहीं है यहां छोटे-छोटे बच्चों को बौधिक शिक्षा दी जाती है उन्हें भगवान बुद्ध के दर्शाय गए मार्क पर चलने की जानकारी दी जाती है दोस्तों गैंक्स्टा डंक्स्टे लखांग मंदिर को दुनिया के सबसे खुबसूरत मंदिरों में से एक माना जाता है इसे सन 1421 में सेंट थैंग टॉंग गैलपो ने बनवाया था इस मंदिर की जितनी तारीफ की जाए उतना कम है बॉद स्टाइल से तयार किया गया ये मंदिर यकीनन बहुत अट्राक्टिव है ये मंदिर वाहर से जितना कलरफुल देखता है अंदर सी के उतना ही खुबसूरत है अगर आप भी भूटान जाते हैं तो ये जगह आपके विशलिस्ट में यकीनन होनी चाहिए भगवान बुद की प्रतिमा भगवान बुद के डोट डेन्मा की प्रतिमा थिम्पो में स्थित है जो विश्व में भगवान बुद की विशलिस्ट में से एक है इसकी उचाई करीब 179 फीट यानि की 52 मीटर है मुख्य रूप से यहाँ पर हजारों बौध भगवान बुद की प्रतिमा के सामने ध्यान करते है दूस्तों एक बाद तो तैय है चाहे आप दुनिया में कहीं भी क्यों न चले जाएं चाहे आप कितनी भी जगहें क्यों न घूम ले लेकिन जब तक आप उस जगह से कुछ सामान खरीद कर नहीं लाते आपकी यादें अधूरी रह जाती है है कि नहीं दोस्तों ऐसा हमें कॉमेंट करके बताईएगा जरूर तो अगर आप भुटान जाते हैं और आपको करनी है बहुत सारी शॉपिंग तो आप जा सकते हैं पारो विकान मार्केट यहाँ आपको भुटानी परंपरा के लिहाज से सभी चीज़ें मिल जाएंगी अब यकीनन अस मार्केट को बहुत इंजॉई करने वाले हो भुटानी कपड़ों से लेकर वहाँ के प्रसेद भुटानी गुलदस्ते भी आपको बहुत कमदाम में हमिल जाएंगे वैसे दोस्तों आपको बता दूँ कि भुटान में गरम कपड़े बहुत मिलते हैं और उनके क्वालिटी भी काफी अच्छी होती है तो अगर आपको चाहिए कमदाम में जबरदस चीजें तो आप कर सकते हैं पारो मार्केट में बिंदास शॉपिंग यह घाटी भुटान की सबसे प्यारी और छोटी सी जगा है इस जगा आपको अपने पार्टनर के साथ जरूर जाना चाहिए क्योंकि इसे रोमैंटिक जगों में से एक माना जाता है यहाँ पांच मंजल का उचा नुकीला धाचा है जिससे पुराने समय में बनाया गया था और आज भी दो दिवारों और एक पुल द्वारा वो सुरक्षत खड़ा है जूरी जॉंग फोर्ट भुटान में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगों में से एक है यहाँ जाने के लिए आपको टिकेट लेना होता है फोर्ट के अंदर ही कई सारे रेस्टरॉंस हैं जहां आप अपने पार्टनर के साथ भुटानी खाने का लुट फुटा सकते हैं तो दोस्तों जब भी आप भुटान के यात्रा पे चाएं तो जूरी जॉंग फोर्ट जाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों अगर आप ट्रिकिंग के शौकीन है तो भुटान आपके लिए पोफिक्ट है भुटान में ट्रिकिंग का अपना ही मज़ा है यहां हमाले के पहाडों में ट्रिकिंग करना किसी एडविंचर से कम नहीं है अगर आपको trekking का मज़ा लेना है तो इसके लिए आपको एपरिल के मौसम में जाना चाहिए वहीं अगर मौसम का लुथ फठाना है तो इसके लिए आपको अक्टोबर के महीने में वहाँ जाना चाहिए वैसे भुटान में भारत से बहुत सारे यंग्स्टर सर्फ और सर्फ trekking करने के लिए ही जाते हैं उचे-उचे पहारियों पर trekking करना, टेंट लगा कर वहाँ पर रुकना, रात में आग जला कर खाना तयार करना, दोस्तों के साथ मिलकर रात को यादगार बनाना, इससे ज्यादा आपको क्या चाहिए किसी छुट्टी वाले destination में चलिए अब जानते हैं भुटान के खान पान के बारे में, भुटान की एक और चीज जो टूरिजम को खास बनाती है, वह है यहाँ का खान पान, दीखिये मिर्च के साथ तेज मसालों का इस्तमाल यहाँ की ज्यादा तर डिशिस में किया जाता है, वैसे तो यहाँ खाने प किया जाते हैं, नॉन विज मोमोज में जहां मीट की फीलिंग होते है, वह है विज मोमोज में पालक, स्वयबीन और चीज की, इसे अब सीम्ड और फ्राइड दोनों ही तरीकों से खा सकते हैं, यहाँ भी इसे चिले सॉस के साथ ही सर्व किया जाता है, इमा दत्शी, दूस मिर्च के साथ मिक्स करके इसे बनाया जाता है, इसी आप वैसे भी खा सकते हैं, या अगर चाहें, तो चावल में मिक्स करके खा सकते हैं, खुर ले, अगर आप भुटान में हैं तो यहाँ के ज्यादतर रेस्टरॉंस के मेन्यू में आपको ये डिश जरूर दिखाई ये भुटानी पैनकेक है, जिसे गेहू नहीं बलके कुट्टू के आर्टे से थैयार किया जाता है, स्पॉंजी टेक्स्चर और टेस्टी फिलिंग इसे बनाते हैं और भी ज्यादा मज़ेदार, टूरिस्स इस पैनकेक को बहुत पसंद करते हैं, तो दोस्तों क्या सोच र दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, दोस्तों आज की एपिसोड में बस इतना ही, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे, साथे बिल आइकन को भी ताकि आने वाली हर एक वीडियो का आपको अपडेट मिल सके, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद